Hello everyone, Roshni professional beautician में आप लोग का स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ फिर एक नए वीडियो के साथ जुड़ी हूँ। आप लोग का प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखिए हमारे वीडियो पे और ढेर सारा प्यार दीजिए ताकि मैं अच्छे अच्छे वीडियो आप लोग के साथ ऐसे ही शेयर करती रहूँ। तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ घरेलू मतलब किचन में जो हमारी चीज़ होते हैं, जो घर घर में हम लोग खाना पकाने में यूज करते हैं जो चीज़ें, उन चीज़ों से कैसे हम अपने स्किन केयर करें, कैसे अपने फेस का ध्यान रखें। और इस ठंड मौसम में काफ़ी ठंड है जिससे हम लोग कहीं बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, ना ही पार्लर जा पा रहे हैं, ना स्किन केयर कर पा रहे हैं। तो इस समय विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग कैसे घर पे, अगर कहीं आपको शादी में जाना है, पार्टी में जाना है, तो आप किचन की ही चीज़ों से कैसे फटाफट जो है facial कर सकते हैं। तो चलिए आज मैं आप लोग के साथ समय ना गंवाते हुए शेयर करती हूँ कि किचन की चीज़ों से मैं कैसे facial और स्क्रब और पैक बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा आप लोग, और ऐसे ही प्यार सपोर्ट अपना बनाए रहिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आपको क्या करना है, दो चम्मच बेसन लेना है और उसमें एक छोटा चम्मच हल्दी लेना है, जैसा कि मैंने दोनों एक ही में मिक्स कर दिया है। और आधा कटा हुआ नींबू लेना है, उसका रस जो है निचोड़ लेना है। और गुलाब जल अगर आपके पास है तो आप उसको ऐड करके इसको एक अच्छा सा घोल बनाएँगे इसमें। अगर आपके पास घर का एलोवेरा है इस तरह से तो आप उसको कट करके उसका जो अंदर का आ, होता है जेल, उसको निकाल लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप मार्केट का भी ऐड कर सकते हैं। इस तरह से देख सकते हैं मैंने निकाल के एक चम्मच जो है एलोवेरा जेल ऐड किया है और एक चम्मच इस तरह से मलाई ऐड किया है। और इस जो है मिक्स जो हल्दी और बेसन और गुलाब जल और एलोवेरा जेल है उसको अच्छे से घोल बना लेंगे हम। घोल नहीं मतलब एक अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे हम उसको। इस तरह से एक लेप की तरह हो जाए ताकि हमारा ये ये एक फेस पैक हो जाए। और मैं ऐसा जो है फेस पैक बताऊंगी जो कि आपको एक ही बार में स्क्रबिंग और पैक, जेल, मसाज सारा जो है एक ही साथ आप अप्लाई करने पे आपको तीनों का जो है रिजल्ट मिलेगा। और उसके पहले आपको फेस फेस वाश से क्लीन कर लेना है। मैं टिश्यू पेपर से क्लीन कर रही हूँ। अगर आपके पास फेस वाश है तो आप फेस वाश से क्लीन कर लेंगे। वैसे भी मेरे चेहरे पे कुछ भी नहीं लगा हुआ है, सिर्फ मैंने मॉइस्चराइज़र लगाया हुआ था। देख सकते हैं टिश्यू पेपर में कुछ भी ऐसा नहीं लगा है। अच्छे से फेस को क्लीन कर लेंगे और उसको अच्छी तरीके से फिर से एक बार मिक्स करके अपने फेस पे पैक की तरह अप्लाई करेंगे।
ये जो रेमेडी है काफ़ी पुरानी रेमेडी है, जैसा कि दादी नानी के ज़माने से चली आ रही है। बस इसमें थोड़ा सा हम अपने नए तरीके ऐड कर लेते हैं, जिससे हमारे फेस पे जो है काफ़ी ग्लो करता है। और ये रेमेडी जो है आपके फेस पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देगी किसी भी स्किन को, और काफ़ी अच्छा ग्लो देगा और सन टैनिंग रिमूव होगा और एक facial का ग्लो आपको फेस पे मिलेगा। मिलेगा। जैसा कि आप स्क्रब और जेल और पैक अलग अलग facial में लेती हैं, आपको तीनों ग्लो आपको इसी पैक से मिल जाएगा, एकदम अच्छा ग्लो मिलेगा। जैसा कि मैं एक ब्यूटिशियन हूँ, दस साल से का एक्सपीरियंस है मेरे पास, और मैं ऐसे बहुत सारे रेमेडी घरेलू उपचार जानती हूँ जिससे फेस पे आप अप्लाई करके अपने ग्लो ला सकते हैं, झाइयाँ झुर्री ख़त्म कर सकते हैं। तो आपको दस मिनट इसको फेस पे अप्लाई रखना है और उसके बाद जो है
दस मिनट हो चुका है। क्या करना है, जो आपने इस तरह से नींबू को और हल्का सा
जो कटा हुआ नींबू है उस पर जो है आपको शुगर ऐड करना है, जैसा कि उसको आपको फेस पे मसाज करना है।
मसाज देना है।
इससे आपके नोज़ पे ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है तो वो भी रिमूव हो जाएँगे अच्छी तरीके से।
पंद्रह मिनट तक लगाने के बाद
आपके पूरे फेस पे दो से तीन मिनट तक मसाज देना है कटे हुए नींबू से, और उसके बाद आपको फिंगर से मसाज देना है अपने फेस पे।
फेस पे
ये मसाज कम से कम दो से तीन मिनट तक आपको फेस पे करना है। इससे आपकी फेस की स्क्रबिंग और मसाज भी हो जाएगा, काफ़ी अच्छा ग्लो आएगा आपके फेस पे। आपको facial कराने की नीड नहीं होगी फेस पे, एकदम facial वाला ग्लो आपके फेस पे आएगा।
इस नुस्खे को आप हफ्ते में एक बार यूज करें और अगर लगभग आप दो तीन महीने तक ऐसे करेंगे तो आपके फेस का कलर काफ़ी चेंज हो जाएगा और आपके स्किन पे बहुत ही अच्छा ग्लो दिखेगा।
है करना है और उसके बाद से आपको मसाज करना है ताकि वाइट हेयर थोड़ा सा बाउल ले लेना है और यहाँ पे तरह से आपको मसाज
और ये रेमेडी आप करने के बाद आपको तुरंत रिजल्ट तो मिलता ही है, अगर आप हफ्ते में करेंगे तो आपको और रिजल्ट अच्छा मिलेगा और इसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपके फेस पे नहीं होगा और आपका फेस ग्लो करेगा।
वन रिपीटिंग करना है।
और जैसा कि हल्दी बेसन जो है हमारी
इसी तरह से हम इस तरह से मसाज देना है अपने चीक्स पे, नोज़ पे।
जो है नेचुरली चीज़ होता है जिससे हमारे फेस पे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं हो सकता है। मेरा मेरा मानना ऐसा है कि किसी भी चेहरे पे इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर आपके फेस पे लगाने से होता है तो आप दोबारा ना ट्राई करें। अगर आ, ऐसा तो कुछ नहीं होगा। और इससे आपके फेस के जो हेयर्स होते हैं, छोटे छोटे बेबी हेयर्स, वो भी रिमूव होने हो जाएंगे काफ़ी हद तक।
के बाद आपको इस तरह से पानी ले लेना है,
और इस तरह से आपको एक मग में पानी लेना है और किसी भी रुमाल से आपको डिप करके आपको फेस पे मसाज देने के बाद उसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है पूरे फेस को।
कोई भी कपड़े हो या रुमाल हो न्यूज़पेपर हो, इससे आपको
आपको बस पंद्रह से बीस मिनट में एक facial वाला ग्लो आपके फेस पे मिल जाएगा और आपकी स्किन केयर भी हो जाएगी। देख सकते हैं मेरे फेस पे कितना अच्छा ग्लो आया है। ये वीडियो मैं एकदम नेचुरली लाइट में बना रही हूँ, ना ही रिंग लाइट, ना कोई भी लाइट यूज की हूँ और ना ही कोई फ़िल्टर है। आप देख सकते हैं एकदम रियल वीडियो बना रही हूँ मैं और मेरे फेस पे कितना अच्छा ग्लो आया हुआ है देख सकते हैं आप। और इस तरह से स्किन फ्रूट का जो है ये मसाज, फेस मसाज क्रीम है, इससे मैं दो दो तीन मिनट अपने फेस पे मसाज दूँगी। अगर आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र है तो आप उसको लगा सकते हैं, इसके जगह ज़रूरी नहीं है कि आप यही मॉइस्चराइज़र लगाएँ। कोई भी रेमेडी लगाने के बाद एक बार फेस पे जो है मॉइस्चराइज़ ज़रूर करें, जिससे आपकी स्किन की नमी बनी रहती है और आपकी स्किन ग्लो करता है और इससे आपके फेस पे कितना अच्छा ग्लो आएगा आप देख सकते हैं और स्किन काफ़ी सॉफ्ट और मुलायम बन हो जाएँगी। ये रेमेडी आप फेस पे और हाथ पे कहीं भी ट्राई कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा ग्लो आएगा, देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और ये भी बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो मैं किस टॉपिक पे लेके आऊँ। क्या मेरा ये घरेलू नुस्खे वाला वीडियो आपको पसंद आ रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा तो मैं घरेलू नुस्खे और भी ऐसी रेमेडी शेयर करूँगी जो जिनके बारे में मुझे नॉलेज है। तो वीडियो आज करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.